हाय फ्रेंड्स, मैं हूं श्रीनिवास। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल। तो मैंने मेरे मोबाइल के होम स्क्रीन से Gmail ऐप ओपन किया हूँ। ये जो ऊपर आपको तीन लाइन दिखाई दे रहे हैं इसे डैशबोर्ड कहते हैं। इसे हम क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे ऊपर मेरा मेल आईडी आ चुका है और इसके नीचे है प्राइमरी, सोशल, प्रमोशंस। प्राइमरी जो होते हैं आपके सारे मेल्स प्राइमरी में आते हैं। सोशल आपके नोटिफिकेशन से जो सोशल मीडिया से के होते हैं और प्रमोशंस कंपनी के मार्केटिंग होते हैं। उसके नीचे दोस्तों आप देख सकते हैं start, important, sent, draft, all email, spam और बिन, ये लिखा हुआ है। दोस्तों अगर कोई मेल आपको इम्पोर्टेंट लगा तो आप उस मेल के आगे राइट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार है, तो वो आपका मेल जो है वो स्टार हो जाएगा। या आप इम्पोर्टेंट है तो इम्पोर्टेंट उसको मार्क कर सकते हैं या इम्पोर्टेंट के अंदर आप उसको मूव कर सकते हैं। सेंट मेल जो होते हैं, आप जो किसी को भेजते हैं, किसी को सेंड करते हैं, वो सारे मेल्स आपको सेंट मेल में पाया जाएंगे। कभी कभी क्या होता है फ्रेंड्स, हम लोग कोई मेल करते हैं लेकिन मेल वहाँ पे पहुँच ही नहीं पाता है जिसे हमें भेजना है, या हम लोग उस आइडिया को ड्रॉप करते हैं तो वो सारे मेल जो है वो जाके ड्राफ्ट में सेलेक्ट हो जाते हैं। अब जब भी चाहे आप ड्राफ्ट में जाके जो मेल जिसे सेंड करना है तो वापस सेंड कर सकते हैं। ऑल ईमेल्स में ये सारे मेल्स आपको दिखाई देंगे। कुछ मेल्स अगर आपको अनवांटेड लगे तो आप उसको स्पाम में डाल सकते हैं और जो भी मेल्स आप डिलीट करते हैं वो सारे आपको बिन में पाए जाएंगे। उसके नीचे ये देखो दोस्तों लेबल्स है, जैसे कि बिल्स है, इन्वेस्टमेंट है, पर्सनल, ट्रैवल, वर्क, ये मैंने क्रिएट किया है मेरे नीड के हिसाब से। अगर आप कोई और क्रिएट कर सकते हैं तो यहाँ पे नीचे देखिए प्लेस और क्रिएट न्यू है, वहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं और जो लेबल उसको आप देना चाहते हैं वो आप उसे कर सकते हैं। तो सपोज यहाँ पे मैं एक नाम देता हूँ पर्सनल मेल और यहाँ पे मैं डन क्लिक करूँगा तो ये हो जाएगा एक नया लेबल। आप देख सकते हैं यहाँ पे पर्सनल मेल करके एक नया लेबल आ चुका है। तो इस प्रकार हम लोग अलग अलग जो हमारे कन्वीनियंट है वैसे हम कर सकते हैं। तो वापस मैं आ चुका हूँ प्राइमरी में।
तो फ्रेंड्स, इस video में हम लोग देखेंगे कैसे हमारे मेल्स को हम मैनेज करते हैं। तो ये डैशबोर्ड अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मैंने मेरे अलग अलग, जैसे मेरा कन्वीनियंट है, जैसा मेरा नीड है, मैंने बना के रखा है, जैसे कि बिल्स है, इन्वेस्टमेंट है, पर्सनल, पर्सनल मेल, ट्रैवल और वर्क। तो हम देखेंगे कैसे हम इस मेल्स को मैनेज कर सकते हैं। अभी दोस्तों जितनी भी आपको यहाँ पे आधार आधार करके दिखाई देंगे, ये मेरे वर्क रिलेटेड मेल्स है। तो मैं क्या करता हूँ, इस मेल को मैंने क्लिक किया हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्कल में टिक मार्क आया है और ऊपर बहुत सारे ऑप्शंस खुल गए हैं। ये लास्ट जो थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं मैं उसे क्लिक करता हूँ तो नीचे देखिए यहाँ पे मिल गया है मूव टू। मैंने क्या किया है, मूव टू सेलेक्ट किया है, फिर मैंने वर्क सेलेक्ट किया है, तो वो जो मेरा मेल है वो वर्क के अंदर चला गया है। फिर मैं फिर से ये जो आधार है इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और मुझे और ऐसे ही मेल सेलेक्ट करना है तो मैं क्या करता हूँ, नीचे स्क्रॉल डाउन और जितने भी मुझे आधार के दिखाई दे रहे हैं मैं वो सारे मेल्स क्या किया हूँ, सेलेक्ट किया हूँ और सारा मेल्स मैं एक साथ मूव टू करता हूँ और वहाँ पे वर्क सेलेक्ट करता हूँ, तो सारे मेल जो है एक साथ वर्क में चले गए हैं। तो दोस्तों अभी ये जो आपको वेब मास्टर दिखाई दे रहा है ये मेरा इन्वेस्टमेंट का मेल है। तो मैं क्या करता हूँ, वापस इसे होल्ड करके रखता हूँ। तो यहाँ सर्कल में टिक हो चुका है और जो वेब मास्टर के मुझे दिखाई दिए हैं वो सारे मैंने सेलेक्ट किया है और फिर से ये थ्री डॉट सेलेक्ट किया हूँ, मूव टू ऑप्शन इन्वेस्टमेंट मैंने क्लिक किया हूँ, ये जो मेल से मेरे इन्वेस्टमेंट में चले गए हैं। अभी ये टिकट एडमिन आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारे मेरे ट्रैवल रिलेटेड टिकट्स है। तो मैं वापस क्या करता हूँ, इसे होल्ड करता हूँ तो ये टिकट एडमिन सेलेक्ट हो चुका है। मैं जितना चाहे उतना मेल्स मैंने सेलेक्ट किया है और फिर से थ्री डॉट सेलेक्ट किया हूँ, मूव टू, तो मूव टू में ट्रैवल, ये ट्रैवल के अंदर चला गया है। अभी वापस मैं यहाँ पे डैशबोर्ड क्लिक किया हूँ और मेरे ट्रैवल सेलेक्ट किया हूँ, तो जितने भी मैंने टिकट एडमिन सेलेक्ट किए थे वो सारे मेरे ट्रैवल के लेबल के अंदर आ चुके हैं। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग हमारे जो मेल्स है, जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट मेल्स है, उसे हम लोग मैनेज कर सकते हैं। Thank you.